अलो फ्रेंज आज हम बनाएंगे ब्रेट पकोड़ा वह भी पनीर में डाल के चलते हैं बनाते हो और मेरी एल्फ करेंगे मेरे फादा ब्रेट पकोड़ा पहले हम आलू भूज लेते हैं सारे मसालयां दिखाते के मसाला यह अद्रक है कदू कस्किया यह हरी मिर्श है इसमें दलाव मिर्श भी आराय माका दनिया सोब अलू है यह अधा केजी कल लिए है इसमें डालेंगे थोड़ा सा कस्कृरी मेथी और चाट मसाला यह गर्म मसाला है थोड़ा सा यह लाल मिट्स पूटी हुए घर की कूटे हैं और यह है हमारा दनिया पाउडर चलते हैं स्टार्ट करते हैं तेल हमारा गर्म हो गया है इसमें डालेंगे सौफ और धनिया गैस को करते हैं मीडियम और इसमें डालेंगे हरीमिच और कद्दू कसवा अधरक पर इसमें आलो डाने लिए आलो आप कद्दू कस भी कर सकते हैं तो हम इसे हाथ से ही मस कर दे रहे है यह नई आलो आया पुरानी आलो भी ले सकते हैं आलो डाली है और इसमें डालेंगे मसाले जो मसाला बताये थे यह मसाला जाएगा इसमें डालेंगे नमक स्वाध हिसाब से इसको बढ़िया से भूजेंगे परविया से इसे मैस कर देना है यह यूारी द्धनिया नमक दैने हरी द्धनिया इसमें डालेंगे हरे धनिया कुर सबन्याज के शेजिए बोज बोज के मिला देंगे समय हमें कि आग पास अम्चुर पडर हो सबको में डी ताले नंगर नहीं पिल मज़ा नहीं आएगा इसको भी भूझ लेते हैं बनिया से अए तब रेडी हो गया है उनुकार लेते हैं पलेट में इसको निकाल लेते हैं देखिए तम आलू मरा रगम डेड़ी हो गया है अब उसको निकाल लेते हैं चलते बनाने लिए आलू माई तयार हो गई है निकाल लिए प्लेट में इसको अधिता थंड़ा हो जाए जो तक आगे बीटो तयार घरते हैं अब ले लिए हैं बेशन ये 25 कुराम से ज्यादा बे अब रेट फूट कलर भी डाल सकते हैं अगर कलर चंद चाहिए आपको तो रेट कलर का बनाना है तो हम सिभ अल्दी पॉड़र डालेंगे मार्किट में कुछ रेट कलर में आता है अपने पॉड़र पॉड़ा तो वह कलर पड़ा रहता है उसमें मेरे पास कलर है कलर में ही डालेंगे मेरे पास कलर है कलर में ही डालेंगे यहां साधा बनाए यहां पनीर भी डालेंगे इसमें तो इसलिए हम डाल रहे हैं इसमें ड भूपढे कि इसमें थोड़ा सा पथा झौ इसलीये है एक चुच्च की देख सकते हाब यह मीठा सोटा है कि इसको बेंकिन प्रोड़ा यह टो कि नियुक्वे सुड़ा गी इसमें थोड़ा क्षोक एझे-स सचेको है बंए बने जिब आप सारे मसाले में मिला लिए हैं, इसमें ठोड़ाखनेंगे पानी डालेंगे इसका एक पलई है गोल बनाएंगे इसमें थोड़ाखनेहिके पणड़ना है ज्यादा पणिट डाल देंगे फिर गीला हो जागा फिर बेसरन डालना पड़ेगा और इसी इसाब से इसे चलाना एक इतरफ सलाना है उल्टा कभी नहीं चलाना है तब बनिया आपका बैटम बनेगा बनिया फुला-फुला टौड़ा भी बनेगा देखे थोड़ थोड़ा पाणिट डाल के हम मिला लिए हैं यहां तक पहुंच गया है किसी इसाब से बनाना है देखिए और इसको थोड़ी देख लिए छोड़ देते हैं जो भी गुठली बनी होगी थोड़ा बहुत वह भी फूल जाएक फिर एक बाद चला देंगे इसको सब्सक्राद के छोड़ देते हैं और हम ले लिएंव बिरेड को कि एक रोटी बनाबनाना पीड़ा भाएं लिए हैं तक पट करेंगे ना जो चलते हैं आलो को भरते हैं अब हम जो है भड़ देते हैं ब्रेट को ब्रेट उठाना है ऐसे दो तरब से रखते हैं साइड में एक चिल्मस से अब हाँ से विवर सकते हैं हाँ से बढ़के दिखाते हैं यह रालू कि अब है अब है अब है अब है आए अब कि इसको फठाएंगे अलू को बढ़ियां से मस्त इसे आलू लगाना है अपने ब्रेट पर लब पतला भरेंगे तक हम अभी पनीर भरेंगे इसके साथ में परीशी से काट लिए हैं है कि च्यारों तरफ बंदा इसमें जैसे सपहला के रितम बढ़िया से भर देना है इसको जो है इसको आराम से अधे देखिये तो यह टीज गाली नहों इसे इस तरह हर जगह पर देना है आलो को कि इतना वदिया जो है है भर जाए रहा है कि देखिए रितम आपक वरेड में लगा दिक है इसमें लगाएंगे कि पनीर परीम लगाएंगे दो प्कério से है एक उभाड इसमें तोड़ा साथ यालु य कि अठिण ऑपर से और है किеше जवें अजद पर से आलो में लगाना पनीर का नवीर को पर से और था, अंट था, इसलिए पनीर को उपर से यालो लगा रहा है ताकि जो दूसरा लगाएंगे उसमें बराबर से बिलेड हमारा चपग जाए है इस पर आ गया है आप उसमें प्रेड लगा देते हैं इस तरह इसको थोछा प्रेस कर देते हैं ये इसको रखते हैं साइड में इसी तरह सब हम भर लेते हैं फिर दिखाते हैं आगे हम सारे बेट को भर लिए हैं सारे बेट को भर लिए हैं इस तरह पूरे थालिम भी तया कर लिए भरके और इसकी कटिंग करेंगे हूं कर दो इसने के पीर टीकिन करेंगे इस तरह कर देते हैं वेज़ पिनत नहीं से आ गया सामने है कि एग इसको रखेते साईड में कि टल॑ जैसे तरह यह पीड़ा पाक की काटिए को यह प्युड है इसको बोलते हैं हमारे हम इसनप रोकी जाकवा बिलते हैं यूत काट रहा है प्रोइब को जो भी वारा प्रेड रहे है इसको कट्रिंग अुगते हैं एक सए कट्रो गया लां घा़ दोनों में अंदर प्रेड लगए देख रहे हैं अब इसको जो होगा आट आट सब्सक्राइब कटिंग कर लिए हैं रख लिए अब चलते हैं फ्राइब करने के लिए अब हम कड़ाई में तिल डाल दियां गरम होने के लिए उसके बाद हमारा बैटर वेदम तयार होगे बर मिला लेते हैं इसको अब देखें कितना बढ़िया रेडी है अब वाकी हमारा इधर साइड में आप देख पा रहे हैं पुरा इतम पनीर सबहरा आलू भरा ब्रेट रेडी है ब्रेट पहोड़ा बनाने के लिए अब चलते हैं स्टार्ट करते हैं तेलफों का इतम करम हो गया है इसमें करते हैं डिप बढ़िया से उठा के कराही पास बहुत लग लगाएंगे और इससे डालेंगे बढ़िया मिला के कड़ाई छोटी एक बाद में तीर नहीं पड़ेगा हमारा अब इसको एक तरफ सेują् एग अज इस अब इसको जो है लेक तरफ हमारा जिक गया है इसको वुअ और हिग माई चोटी है वीसलिए मैं 22 द्यार क्विशन आ रहा है इसको प्लाड़ देते हैं महाने प्लाश्यां के प्लिश्याग हो बड़ी कड़ाही में लोग मनाते हैं जो ऐसे कि बजार में खेले पर बड़ी रहते हैं दस बारा डाल देते हैं कड़ाही आप देखेंगे छोटी है जो बहुत बड़ी अगर्दम कलर भी आ रहा है तो इसको मीडियम पर सेखना है मेडियम आज पर एक बार हीट कर दीजिए गैस को तेल गराल हो जाए जिसके बाद मेडियम पर टाला जाए जाए तो इसको निकाल देख दोन तर फ्राइब कर लिया है तो निकाल देखना है पलेक मैं तो प्रेंट में आप देखना पड़ी अ बिड़ी अधर पोड़ा अमारा अ जारे पर निकल लेते हैं है कि अश्च में डालते हैं दूसरा बिड़ी पोड़ा है कि हल्पिंग में रहा है तो लोग सपोर्ट कर रहे हैं इसलिए हम निकाल रहे हैं तो लोग डाल रहे हैं कि अधिकर हो जाएगा इसमें तीनी जाएगा तकि कड़ाइच होती है हमारी इसको भी थोड़ा साथ खलड़ देते हैं इसको भी निकाल लेते हैं इसको भी निकाल लेते हैं इपी उद्धें पढिया देखा अईयर हो गया है इसको निकाल देते हैं फिक डालते हैं दूसरा यह तो दूसरा पड़ाई दर्म निकाल रहे हैं यह बनिया है इसको भी उसे सेख लेते हैं फिर दिखाते हैं आगे वीडियो तकि इसे सेखना है तकि कड़ाई छोटी है बड़ी कड़ाई इंडाली है देल जाला दाली है इसे प्रेट लेडि हो गया है चलते हैं सबको सबकर देते हैं एक बार काटके दिखाते हैं बेड़ पकड़ा को एक पार इसे हाथ पर रखते हैं अग्दम जबर चस्प बना देखे रहे कड़ गया अंदर पनीर भी है और इसको रखते हैं साइड में कितना बढ़िया यहां रहा है देखिए यह और साथ में है चट्नी हरी दनिया और टमाटर के चट्नी बनाया है चलते हैं सब करते हैं और निकाल लेका खाने के लिए तोड़ा सा चट्नी प्रेड़ी होगे हमाँ प्रेड़ पोड़ा देखिए आप में चैनल पर नए है सब्सक्राइब जरू करें लाइक करें शेयर करें मिलते हैं नेट वीडियो पे